हलो गाइस गोड इवनिंग कैसे हैं आप सब आप आप सभी अच्छे होंगे घर पे होंगे और सुरक्षे दोंगे चलिए तो यहां पर क्वाडिटिक एक्विशन में हम कर रहे थे एक्साइज 4.3 इससे पहले 4.1 और 4.2 और 4.3 के भी कुछ कॉश्चंस हम लोग कम्प्रीट कर चुके हैं चलिए तो देखते हैं एक्साइज 4.3 में हम करने वाले थे कॉश्चन नमबर 9 अब यहां पर जो 4.3 में कॉश्चंस थे उन कॉश्चंस में हमें क्या एक सिच्विशन गिविशन रहती है उससिच्विशन के akaardङिंघ हमें equation होती है और धीक्विशन के होती है alors थे हमें ृंटरीडिकंगे फारने होती है फिर ऒर हमें उसके रूठ्व करने होते । चलिए देखते हैं तो कॉश्चंस नमबर nine क्या कहแ रहा है टू वाटर टैप से एक साथ चलाए जाते हैं तो एक टैंक को नाइन होल थ्री अपॉन एट आर में फिल कर देते हैं तो चोटे वाले को जितना टाइम लगता है उससे बड़ा वाला कितना टाइम लेता है धस गंते और कम तैंव लेता है अब देखNow यो पतला पाइप होता है पतले पाइप से जो पानी जा रहा है उसमें जो पानी का वालिउम होगा यो वो किया ज़ादा टाइम लगेगा किसी भी टैंक को फिल करने में लेकिर अगर पाइप की size यानि उसका जो रेडिया है वो diameter है वो क्या है जादा है चोड़ा है तो क्या उस टैंक को भरने में उसे कम time लगीगा कितना कम time लग रहा है 10 गंटे कम time लग रहा है to fill the tank separately okay find the time in which each staff separately fill the tank अब हमें time find करना है दोनों का लगला कि दोनों कितना कितना time ले रहे हैं तो हमें क्या कि बिन था कि दोनों साथ में fill कर रहे हैं वो कितने 9 whole 3 upon 8 hours में fill कर रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे एक time let कर लेंगे कि कितना time लग रहा है तो question को देखते हुआ जो question है इसमें time taken by smaller pipe अगर हमारा small छोटा वाला pipe है XR time ले रहा है कितना time ले रहा है XR time ले रहा है किसी भी tank को fill करने में tank का volume तो हमें के पर नहीं है तो कितना एक्स आर अब इसके according जो बड़ा वाला pipe होगा larger pipe होगा वो कितना ले लेगा larger pipe होगा वो कितना time लेगा तो time taken by larger larger pipe then तो यह देखो जितना time यह छोटा वाला pipe ले रहा था उससे just 10 घंटे कम कौन सा time कौन सा वाला pipe ले रहा है बड़ा वाला pipe ले रहा है तो इसके according यह हो जाएगा X-10R ओके तो time taken by the smaller pipe XR और time taken by the larger pipe कितना हो जाएगा X-1 upon 10R ओके इतना हो गया अब क्या condition यह बिन थी कि दो water type together fill the tank in 9 hole 3 upon 8R ओके अब देखें जो time ले रहा था किस छोटा वाला pipe XR में तो इसके according अगर एक घंटे में pipe fill करने वाली बात करें तो क्या हो जाएगा efficiency का just opposite हो जाएगा time का just opposite क्या होता है efficiency मतलब उसका कितना कितनी उसकी power है तो 1R में कितना tank fill करेगा 1 upon X part कितना part fill करेगा part filled by 1R किस के लिए part filled by कितना small pipe अगर small pipe in 1R in 1R बनार में बात करें तो 1 upon X part को fill कर देगा वहीं अगर हम larger pipe की बात करें larger pipe बड़ा वाला pipe है कितना part fill करेगा तो कितना part fill कर देगा 1 upon X minus 10 part fill कर देगा अब पताया गया कि दोनों मिलके ये दोनों छोटा वाला pipe भी इसकी efficiency find कर ली हमने कि इसकी जो छमता है वो कितनी है 1 upon X part fill कर सकता है कितना एक घंटे में पहले तो हमने क्या लिया time लिया कि time taken by the smaller pipe चोटे वाले pipe में हमने लेट कर लिया कि कितना XR time लग रहा है इसको पूरा fill करने में वहीं अगर बड़े वाले की बात करें डायमेटर से क्या हो जाए कि उसका एरिया जादा होगा और एरिया जहां जादा होगा तो उसमें क्या लगेगा फिल करने में कम time लगेगा तो दस घंटे कम time लग रहा है तो यहां पर time taken by smaller pipe कितना था और यह बड़ा वाला pipe दोनों मिलके fill कर रहे हैं tank को और tank को fill कर रहे हैं तो उसमें time क्या given था कि 9 hole 3 upon 8 hour कितना कि time कितना ले रहा है दोनों मिलके time taken कितना time ले रहा है 9 hole 3 upon 8 hour कितना time 9 hole 3 upon 8 hour okay अभी यह किसमें दिया गया है hole में दिया गया है तो अभी यह किसमें hole में है hole में यानि क्या mixed form में है तो mixed form को convert करेंगे हम किसमें improper या proper form में है तो यहां पर यह improper तो होता नहीं actually proper तो होगा नहीं यह किसमें बनेगा improper form में बनेगा तो पहले 8 का multiply 9 से करते हो 3 को add कर दे तो 8 multiply by 9 plus 3 upon 8R यह हो जाएगा तो 8, 9 जा कितना हुआ 72 plus 3 divide by 8 यानि हो जाएगा 75 divide by 8R देखो यह time ले रहा है क्या करने में फिल करने में तो यहाँ पर XR था तो उसका अगर opposite करें तो उसकी efficiency कितनी हो जाएगी 1 upon X अगर इसकी efficiency की बात करें अगर इसकी efficiency की बात करें तो just ultra हो जाएगा 8 upon 75 अब देखो जहाँ पर हमें question में given था according to question क्या था कि दोनों pipe मिल के कर रहे हैं एक अकिला नहीं कर रहा है question में जैसा कि given ही था कि two water taps together can fill the tank दोनों मिल के कर रहे हैं कोई एक अकिला नहीं कर रहा है जो condition होगी बो क्या बनेगी दोनों की साथ लेके चलना है तो पहले ले लिया हमने छोटे वाले pipe को 1 upon x और second वाला कितना ले लिया 1 upon x minus 10 और दोनों के इसकी efficiency just opposite हो जाएगी तो कितना हो जाएगा 8 divided by 75 ये equation बन जाएगी 1 upon x plus x minus 10 is equal to 8 upon 75 ये हमने फिर्फ अभी equation बनाया है इसको आंगे solve करेंगे चले देखे स्टार्टिंग से देखे तो क्या given था कि the time taken by the two tap water taps together can fill the tank in 9 whole 3 upon 10 hour तो 9 whole 3 upon 8 sorry 3 upon 8 hour उसी का किया तो कितना हो गया 75 upon 8 hour time ले रहा था और क्या question में given था कि छोटे बाले pipe का अगर हमने x let कर लिया तो उसकी according बड़े बाला pipe कितना 10 गंटे कम time ले रहा है तो ये x minus 10 हो जाएगा तो कि तो इस तरह से हमने किया इसकी efficiency find कर ले अब जो equation हमारा 1K आया इस equation से हम क्या करेंगे x की value find करेंगे तो क्या निकल के आएगा कि छोटा वाला pipe कितना time ले रहा है और फिर उसमें से अगर हम 10 minus कर देंगे तो बता चल जाएगा कि बड़ा वाला pipe कितना time ले रहा है इस tank को fill करने में यही तो हमें find करना है चलि ये देखते हैं तो question को equation को solve करते हैं इसको erase कर दे इतना पाट इसको ले ले छोटा वाला pipe कितना ले रहा है एक साल ले रहा है और मूटा वाला pipe कितना ले रहा है X minus 10 R ले रहा है दौनों का अमने side में लिख दिया है यह smaller के लिए था और यह larger के लिए है तो देखें अब यह एक वीशन अब देखें यहां पर एक से यहां पर एक स्माइनस 10 is equal to 8 upon 75 हम क्या कर सकते हैं लसे हम ले सकते हैं तो X X-10 यह हमने ले लिया है तो यहां पर क्या आ गया X-10 आ जाएगा और प्लस सिंबल यहां पर क्या जाएगा X आ जाएगा is equal to 8 divided by 75 ओके आंगे देखें अब आंगे क्या कर लेंगे इसका open कर लेते bracket को X-10 प्लस X divided by X का अंदर multiply हुआ X into X कितना हो जाएगा X square minus X का 10 में हुआ तो कितना हुआ माइनस का 10 X is equal to 8 divided by 75 अब देखें यहां पर एक X यह भी प्लस का है एक यह भी प्लस का है तो X X कितना हो जाएगा 2X minus का 10 X X 2X minus 10 divided by हो जाना है X square minus 10 X is equally to 8 divided by 75 देखें अभी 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 तिना आ गया है अब क्या करेंगे हम cross multiply कर लेंगे cross multiply तो यहां पर 75 को and 2X minus 10 X के यहां हुआ है का 10 X मेंaire का ten X में बेका 75 को कर दिया है 2X minus 10 में okay 8 को multiply कर दिया है किसमें A25 minus 10 में और 75 को multiply कर दिया 2X minus 10 में अब देखें अंधर multiply कर देते हैं तो 8 का पहले x square में हुआ कितना हो जाएगा 8x square minus 10 8 जा कितना हुआ 80x is equal to अब देखें 75 2c multiply कितना हुआ 150 कितना हो गया 150x माइन सेवेंटी 5 यानि हो जाएगा 750 ओके अब सारी terms एक side ले लेते हैं 8x square कितना है 8x square अब यहां पर 150x है 150x यहां से यहां पर ले जाते हैं तो माइनस कितना 80x और माइनस का 150x और यह माइनस 750 क्या हो जाएगा plus 750 is equal to 0 अब देखें आंगे 8x square माइनस का 80 है और माइनस का कितना है 150 है तो कितना हो जाएगा 260 8 okay माइनस माइनस सिंबल तो माइनस का आएगा 00 हो गया 8 9 10 11 12 13 कितना हो गया 230 230 x plus 750 is equal to 0 okay 8x square माइनस 230 x plus 750 is equal to 0 तो इसको solve करने के लिए मैंने क्या पता था factorization method और इसके बाद दो method और भी बताये थे तो चलिए हम पहले देख लेते हैं इसको क्या factorization method के थ्रू करके तो पहले ए और ती का क्या होता है multiply होता है तो 750 multiply by 8 is equal to हो जाएगा 5,8 जा 40 का 0 और 40 और 7,8 जा 56 और 56 कितना हो जाएगा टोटल 60 है नहीं 6000 हो गया कितना हो गया 6,000 अब देखें वो जो 6,000 है यहां पर addition या subtraction करने पर कितना आना चाहिए 230 आना चाहिए तो जड़ा देखें हम इसको कितना 6,000 200 into 33 जा 6 होता है 200 into 3 तो 200 into 30 कितना हो जाएगा 6000 हो जाएगा तो इस तरह से pair बन जाएगे क्या अगर हम 6000 को तोड़ें तो 200 into 30 में तोड़ सकते हैं और 200 plus 30 करें तो कितना हो जाता है 230 हो जाता है तो यहां पर 8x square हमने same लिखा यहां पर 230 230 के place पर क्या लिख सकते हैं 200 plus 30 लिख सकते हैं कोई change हुआ क्या नहीं 230 क्या 200 plus 30 x plus 750 हो गया है कितना 0 अब separately दोनों को अलग अलग ले ले लेते हैं तो क्या हो गया 8x square minus 200 x 8x square minus 200 x and minus कितना 30 x और प्लस कितना 750 is equally to 0 ओके अब देखें यहां पर क्या हम 4 को common कर सकते हैं यहां पर भी 4 common कर सकते हैं तो हमने ले लिया है 4x common कितना ले लिया है 4x common तो यहां पर कितना बचेगा कितना बचेगा कितना बचेगा और 2x 2x square और minus symbol 4 5 जा होता है 20 तो कितना आ जाएगा 50 आ जाएगा तो चलो 4 नहीं 4 2 जा 8 को भी ले सकते हैं 8 से 200 डिवाइड हो जाता है गया 8 से हमने 200 को डिवाइड किया 8 2 जा कितना हुआ 164 और 85 जहां बिल्कुल 8 8 ही ले लेते हैं क्योंकि 8 से यह फूरा डिवाइड हो जाएगा तो क्या ले लिया हमने 8x common ले लिया है कितना लिया 8x common लिया जरह देखें इससे 8x common लिया तो यहाँ पर x बचा और यहाँ पर कितना बचा 25 बचा X-25, आप यहाँ पर minus, देखो, यहाँ पर 30 है, यहाँ पर 750 है, तो 3 से 75 क्रोर्श होई जाते है, 7 और 5 कितना होता है, 12 होता है, 12 से divide हो जाता है, तो हमने यहाँ पर ले लिया, सीधा-सीधा 30 ले लिया है, तो यहाँ पर X बचेगा, और minus 3, 2 जा कितना होता है, 6, 1 remainder, और 3, 5 ज is equal to 0, दोनों जगाए पर देखो, X minus 25 यहाँ भी है, X minus 25 यहाँ पर है, तो पहला जो बना, वो हो गया है, कितना, 8 X minus 30, और second में आ जाएगा, X minus 25 is equal to 0, 8 X minus 30, और second हो गया, X minus 25 is equal to 0, तो दोनों को separately, अलग अलग ले ले लेते हैं, second side ले ले, 8 X minus 30 is equal to 0, ले लिया पहले, 8 X minus 30 is equal to 0, so 8 X is equal to कितना हो गया, 30 हो गया, X is equal to कितना, 30 divided by 8, कितना, 30 divided by 200 है, 15 time हो गया, और यह कितना, 4, यानि 15 divided by 4, ओके, अब second की बात करें, X minus 25 is equal to 0, कितना, X minus 25 is equal to 0, तो X is equal to कितना हो गया, 25, ओके, X is equal to कितना हो गया है, 20 X minus 25 is equal to 0, so X is equal to कितना हो गया, 25 हो गया है, और यहाँ पर second वाला जो था, वो first वाला रूट कितना था, X is equal to 15 divided by 4, अब देखे 15 divided by 4 को अगर हम कितना करें, होल में करें, तो 4 से अगर 15 को डिवाइड करें, तो कितना 4 3 जा हो गया है, 12 और remainder 3, तो कितना हो गया, 3 होल 3 upon 4 R, कितना हो गया, 3 upon, 3 होल 3 upon 4 R, और यहाँ पर X के according आगे 25, तो देखें, यहाँ पर जो छोटा वाला है, smaller की बात करें, smaller वाला, smaller pipe जो था, वो कितना ले रहा था, XR टाइम ले रहा था, XR, अब देखें ज़रा है, यहाँ ध्यान देखें, smaller pipe, छोटा वाला pipe, XR टाइम ले रहा था, उसके अगड़ा में X की value, 3 whole 3 upon 4 R, यानि 3 R से थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा है, कौन सा छोटा वाला pipe, तो बड़ा वाला pipe जो था, वो कितना X minus 10 था, यानि जो value X की होगी, उसमें से 10 गंटे और हमें क्या करना पड़ेगा, minus करना पड़ेगा, लेकिन यह तो already 3 गंटे की something है, यह तो possible नहीं है, तो वहाँ पे तो time कहाँ चला जाएका, negative में चला जाएगा, तो यह तो possibility बनेगी ही नहीं कि हम time को कितना ले ले, 3 whole, 3 upon 4 R, यानि कि 15 upon 4 R ले ले, यह तो possible नहीं है, अब second का condition बचती है, कितना X का value कितना है, 25 आया है, तो जो second वाला value X का 25 आया है, तो छोटे वाले pipe के लिए कितना था, XR, इसके according हो जाएगा, कितना 25 R, कितना हो गया, 25 आया है, अब बात करें larger pipe, यानि बड़े वाले pipe को कितना time लग रहा था, जो छोटे वाले pipe को time लग रहा था, उससे 10 घंटे कम, यानि X minus 10 R, कितना time लग रहा था, X minus 10 R, तो यहाँ पर X की value हम already find कर चुके हैं, कितना 25 और 25 मैंसे 10, यह तो minus करना possible है, लेकिन उपर minus करना possible था ही नहीं, तो 25 से जब हमने 10 minus कर दिया, तो बड़े वाले pipe को कितना time लगेगा, 15 घंटे, 15 R, तो question को solve हो गया, क्या करना था हमें दौनों pipe का, कि मतलब कितना time लेगा, चोटा वाला pipe separately, और बड़ा वाला pipe separately, तो चोटा वाला pipe, solution करने पर हमें, पता चलागा कि कितना ले रहा है, 25 घंटे का time ले रहा है, उस tank को fill करने में, और बड़ा वाला pipe है, जो उससे just 10 घंटे कम 10 घंटे कम, यानि कितना 15 घंटे ले रहा है, सिर्फ tank को fill करने में, इस तरह से question number, exercise 4.3, 4.3 का ये question number कौन सा था, 9 था, ये question number 9, NCIT के book से हम ये सारे solutions कर रहे हैं, तो ये NCIT CBST board के लिए है, तो NCIT CBST board के लिए question number 9, exercise 4.3, quadratic equation हम लोग solve कर चुके हैं, अगर आप में इसको कोई doubt रहता है, तो please आप मुझे comment section में बीजिए, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, तो वीडियो को like कीजे, अपने दोस्तों में share कीजे, और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please चैनल को subscribe कीजे, इस तरह के वीडियो आपको और series मे आगे continue, मिलते रहेंगे, thank you